How to book train tickets online in India in 2023 and 2024। तो गाइस 2023 एंड 2024 में इस स्टेप प्रोसेस को कैसे अप्लाई करना है और यहाँ पर गाइस आपको जो ऑनलाइन ट्रेन की टिकट्स की जो बुकिंग्स है वो आपको कैसे करनी है अगर आप इंडिया में रहते हो तो। तो यहाँ पर गाइस आज की दुनिया में ऑनलाइन जो है प्लेटफॉर्म बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और सेफ होता है और आपके पास ऑनलाइन में सारे रिकॉर्ड्स और डिटेल्स होती हैं। अगर आप अपना टाइम बचाना चाहते हो तो ऐसे में गाइस आपको ऑनलाइन ट्रेन टिकट्स बुक करने का जो प्रोसेस है वो आपको समझना होगा। अब because offline भी मेथड है, लेकिन ऑफलाइन में गाइस आपका बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाता है, आपको घंटों भर लाइन में खड़ा रहना पड़ता है। लेकिन आप ऑनलाइन में ईजिली जस्ट पाँच मिनट में आप ट्रेन की टिकट्स बुक कर सकते हो। तो यहाँ पर गाइस अगर आपको ट्रेन की टिकट्स बुक करनी है तो आपको यहाँ पर इंडिया में एक ही एप्लीकेशन है जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है ट्रेन टिकट्स बुक करने के लिए, जो कि है गाइस I R C T C. ये एप्लीकेशन गाइस एक गवर्नमेंट का एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन का यूज़ करके आप अपनी बस की टिकट्स, फ्लाइट्स की टिकट्स भी बुक कर सकते हो। इसमें आपको प्लेटफॉर्म मिलता है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को ओपन करना है और इस एप्लीकेशन को आप डायरेक्टली यूज़ नहीं कर सकते गाइस। इसमें आपको सबसे पहले अपना जो अकाउंट है वो आपको रजिस्टर्ड करना पड़ता है यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करना होगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको यहाँ पर डायरेक्टली रजिस्टर्ड यूज़र के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करके आप डायरेक्टली अपनी पूरी जो डिटेल्स है वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। यहाँ पर आपको क्या क्या फिल करना होता है तो यहाँ पे फिलहाल बताया गया कि नो रजिस्ट्रेशन। तो फिलहाल अभी जो टाइमिंग चल रहा है यहाँ पर अभी पता साढ़े ग्यारह तक कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है मॉर्निंग में, तो साढ़े ग्यारह के बाद इसका रजिस्ट्रेशन होता है। तो मॉर्निंग में आप नौ से ग्यारह बजे साढ़े ग्यारह तक आप कोई भी रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस नहीं कर सकते, साढ़े ग्यारह के बाद ही होगा। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी अपना जो यूज़र नेम ऑलरेडी पूरा रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कंप्लीट कर लिया, डायरेक्टली ट्रेन की टिकट्स बुक करते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना जो डिटेल उसे फिल कर लेता हूँ और इसे लॉगिन करता हूँ। तो गाइस जैसे आप इसमें लॉगिन करके इंटर करते हो तो आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको गाइस ट्रेन की टिकट, फ्लाइट की टिकट, बस, होटल्स, फूड सारा का पर यहाँ पर आपको सर्विस दिया गया जो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल अभी हम ट्रेन की टिकट बुक करने वाले हैं, तो यहाँ पर आपको ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको पूरी डिटेल्स दी गई है। ट्रेन टिकट बुक करने के लिए यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर अगर आप जो ट्रेन की टिकट्स आपने बुक्स की है उसके स्टेटस को चेक करने के लिए आप माई बुकिंग्स पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने ट्रेन का पी एन आर नंबर चेक कर सकते हैं कि आपका जो ट्रेन है वो बेसिकली रजिस्टर जब रिजर्व हो जाता है तो यहाँ पर आप चेक करके उसका पी एन आर स्टेटस आप चेकआउट कर सकते हैं। दैट्स ऑल. यहाँ पर आपको लास्ट ट्रांजेक्शन की पूरी डिटेल दिखाई देगी। यहाँ पर आपकी अपकमिंग जर्नीज जो भी आप करना चाहते हो, और अगर आपका ट्रेन के जो टिकट है उसका अगर उसे अगर आप कैंसिल करते हो तो कैंसिल करने के बाद आपका जो रिफंड का हिस्ट्री वो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि आपका जो रिफंड है वो आपको मिला है कि नहीं। तो एक्सेट्रा पूरी डिटेल्स यहाँ पे दी गई है। फिलहाल अभी हम ट्रेन की टिकट बुक करने वाले थे, यहाँ पर हम बुक ट्रेन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर आपको गाइज इसकी वेबसाइट भी है I R C T C dot com. वहाँ पर आपको प्रोसेस थोड़ा समझ भी नहीं आएगा, एप्लीकेशन से आप क्विकली ये प्रोसेस कंप्लीट कर पाओगे। तो यहाँ पर आपको दिया गया है फ्रॉम टू, तो यहाँ पर आपको जहाँ जहाँ से आप ट्रेन को पिक करने वाले हो वो प्लेस का आपको नाम यहाँ पे एंटर करना है। तो यहाँ पे लेट्स मैं एंटर कर लेता हूँ बांद्रा टर्मिनस। यहाँ पे मैं लिखूंगा बांद्रा टर्मिनस और उसके बाद यहाँ पर आपको कहाँ पर जाना है, यानी कि गांव में कौन से स्टेशन पे आपको, कौन से स्टेशन में आपको गांव पे उतरना है, वो स्टेशन का नाम आपको यहाँ पे इंटर करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं लिखूंगा एम जे, जैसे कि मैं हर महीने यहीं पे उतरता हूँ हर बार एम जे, यानी कि ये मेरा स्टेशन है जहाँ पे मैं हर बार उतरता हूँ गाँव में, गाँव के नियर बाय में ये मेरा स्टेशन है जहाँ पे उतरता हूँ। तो आपको भी यहाँ पर उसी गाँव के नियर बाय स्टेशन का नाम यहाँ पे इंटर करना है जहाँ पे आप उतरना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं बांद्रा टर्मिनस यानी कि मुंबई बांद्रा टर्मिनस से राजस्थान मारवाड़ जंक्शन पे उतरने वाला हूँ, यानी कि पूरा डिटेल। उसके बाद आपको यहाँ पर डेट सिलेक्ट करना है कि कौन से डेट को आप जाना चाहते हो। तो यहाँ पे गाइस आपको सबसे पहले डेट सिलेक्ट करना है कि कौन से डेट को आप ट्रैवल करना चाहते हो। तो जो डेट आपने सिलेक्ट किया है वो डेट पर अगर आपको कोई ट्रेन अवेलेबल मिल जाएगी तो आप डायरेक्टली रिजर्वेशन टिकट बुक कर पाओगे। मतलब मोस्टली केसेस में अभी इस टाइम में अभी सीजन का टाइम चालू है तो ऑब्वियसली बात है गाइस यहाँ पर आपको मोस्टली केसेस में जो टिकट्स है वो आपको वेटिंग लिस्ट में मिलेगी। तो यहाँ पर लेट्स एग्जांपल जैसे कि मेरे केसेस में यहाँ पर अभी आज का जो महीना चल रहा है वो अभी जून का चल रहा है, सत्रह जून है और मैं दस जुलाई यानी कि यहाँ पे मैं दस जुलाई सिलेक्ट करूँगा बिकॉज मैं जुलाई में यहाँ पर दस तारीख को गाँव जाने वाला हूँ। तो यहाँ पर मैं दस जुलाई सिलेक्ट करूँगा और उसके बाद यहाँ पर आपको फिक्स दिया गया है फ्लेक्सिबल विद डेट, यानी कि इसका मतलब ये है कि जो भी डेट को ट्रेन अवेलेबल होगी वो डेट आप यहाँ पर वो उसके रिलेटेड आपको जो ट्रेन है वो आपको दिखाई जाएगी। उसके बाद यहाँ पर ट्रेन विद अवेलेबल बर्थ और उसके बाद ये सब डिटेल्स है, मतलब ये, ये नॉर्मल है। उसके बाद यहाँ पर आपको डेट सिलेक्ट करना है सबसे पहले। तो यहाँ पे मैं लेट्स एग्जांपल के केसेस में दस जुलाई सिलेक्ट करता हूँ। एंड then उसके बाद यहाँ पर आपको डेट सिलेक्ट करने के बाद आपको सर्च ट्रेन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब दस जुलाई को जो जो ट्रेन अवेलेबल होगी उस ट्रेन की जो डिटेल्स है वो पर आपको दिखाई जाएगी। तो यहाँ पर आपको रिफ्रेश करना है, तो यहाँ पर मैं रिफ्रेश कर रहा हूँ, ये भी मैंने रिफ्रेश किया एंड देन उसके बाद यहाँ पर भी मैंने इसे भी रिफ्रेश किया। तो यहाँ पर अगर आप चेक करोगे तो ये जो है ये जो ट्रेन है इसमें कोई भी सीट्स अवेलेबल नहीं है। जैसे कि यहाँ पे केसेस में यहाँ पर आप देखोगे तो पूरा यहाँ पर आपको एस एल मतलब स्लीपर होता है, थ्री ए मतलब थर्ड ए सी होता है, टू ए मतलब सेकंड ए सी और यहाँ पे फर्स्ट ए सी यहाँ पे दिया गया है। तो ये पूरा डिटेल है, यानी कि ए सी है ये और एस एल मतलब स्लीपर होता है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पूरा रेड रेड दिखा रहा है, यानी कि W L seven, W L eight, यानी कि ये पूरा का पूरा वेटिंग लिस्ट है, यानी कि कोई भी इसमें रिजर्वेशन नहीं है। और यहाँ पर अगर आप दूसरा ट्रेन का देखो सूर्यनगरी एक्सप्रेस का, तो यहाँ पर भी पूरा का पूरा वेटिंग लिस्ट बता रहा है डब्ल्यू एल, यानी कि अगर आपको अगर वो जो ट्रेन है पूरा अवेलेबल है तो यहाँ पर आपको इस तरीके का ऑप्शन दिखाया गया है। जो ग्रीन दिख रहा है अवेलेबल एट, अवेलेबल थर्टी, अवेलेबल ट्वेंटी सेवन, ये इसका मतलब है कि जो ट्रेन है वो अवेलेबल है, यानी कि ये जो ट्रेन है इसमें जो सीट्स है यहाँ पर अवेलेबल है। आप डायरेक्टली अगर बुक करोगे तो आपका जो सीट है वो रिजर्वेशन हो जाएगा। तो यहाँ पर यहाँ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये जो दिया है टाइमिंग, ये दिया गया है कि उस उस टाइम पर आपको वो स्टेशन पे पहुँचना है जहाँ से आप ट्रेन पकड़ने वाले हो। तो यहाँ पर आपको बारह, ये बारह बजे का ट्रेन है, यानी कि दोपहर के बारह बजे का, वहाँ पर आपको पहुँचना है और ये आपको अगले दिन डेढ़ बजे तक आपको ये मारवाड़ जंक्शन पहुँचा देगी, यानी कि अगले दिन ये गाँव है, यानी कि टोटल आपको तेरह, साढ़े तेरह घंटे का ये मेरा रूट है। यहाँ पर आपको बताया गया रूट कि कितने घंटे में आपको पहुँचाएगी, टोटल साढ़े तेरह घंटे लगेंगे। उसके बाद यहाँ पर भी दिया गया सूर्यनगरी, ये दोपहर के डेढ़ बजे का ट्रेन है, यहाँ पर डेढ़ भी आ गया है। एंड देन उसके बाद यहाँ पर ये अगले दिन मॉर्निंग में सुबह तीन बजे तक गांव में पहुंचा देगी, यानी कि ये डेट दिया गया, ये डेट रात का डेट है, ये दोपहर का है और ये रात का है। तो ये सारी के सारी डेट्स आपको दी गई है। टोटल ये डेट पे, यानी कि ये तारीख, ये जो टाइमिंग है, इस टाइमिंग पर आपको उस स्टेशन पे पहुंचना है जहां से आप गाँव के लिए ट्रेन पकड़ने वाले हो। और ये, ये टाइमिंग है जहां पर ये आपको ड्रॉप उस टाइम तक उस स्टेशन पर आपको ड्रॉप करेगा जहां पर आप जाना चाहते हो। तो यहाँ पर अभी मैं स्लीपर टिकट बुक करूँगा दस तारीख का, तो यहाँ पर मैंने दस तारीख का बुक किया है। एंड देन उसके बाद यहाँ पर जो प्राइस है वो आपको बता देगा। उसके बाद आपको पैसेंजर डिटेल्स पर क्लिक करना है।
एंड then इसके बाद यहाँ पर आपको पूरा डिटेल्स बताया जाएगा। तो यहाँ पर आपको बोर्डिंग स्टेशन है, बोर्डिंग स्टेशन यहाँ पर आपको वही डालना है जहाँ से आप ट्रेन को पकड़ना चाहते हो। तो ये बोर्डिंग स्टेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपको जहाँ से आप ट्रेन को पकड़ना चाहते हो उसका आपको बोर्डिंग स्टेशन यहाँ पर आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल्स फिल करनी है, यानी कि आप आपके साथ साथ अगर आपके और भी कोई फैमिली मेम्बर्स हैं जिनको आप साथ में लेके जाना चाहते हो तो यहाँ पर उनका भी टिकट अगर आप बुक करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल पर उनको ऐड करना होगा। तो यहाँ पर आपको अगर आपके साथ में दो लोग जा रहे हैं, तो लेट्स एग्जाम्पल आप एक हैं और आपके साथ में और दो लोग जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको दो लोगों की टिकट्स भी बुक करनी है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले ऐड न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर उनका नाम एंटर करना है। लेट्स एग्जांपल मेरे केसेस में राम लिखता हूँ मैं, राज। एंड देन उसके बाद उनका एज लिखना है 25, यहाँ पर उनका जेंडर लिखना है, नेशनलिटी इंडिया आएगा और यहाँ पर आपको बर्थ सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप कोई भी बर्थ आप सिलेक्ट कर सकते हो जहाँ पर आपको चाहिए। एंड देन उसके बाद यहाँ पर आपको ऐड पैसेंजर डिटेल्स पे क्लिक करना है। तो ये एक पर्सन यहाँ पे ऐड हो चुका है। उसके बाद आपको एक और बंदे को ऐड करना है, तो यहाँ पर आपको फिर से ऐड न्यू के ऑप्शन पर क्लिक करना है, दूसरे बंदे का नाम लिखना है जो आपके साथ जाना चाहता है। एंड देन उसके बाद उसका एज लिखना है, उसका जेंडर लिखना है और यहाँ पर भी आपको बस सिलेक्ट करना है। तो ये पैसेंजर डिटेल्स आपको इस तरीके से फिल करना है। और उसके बाद अगर आपके साथ में कोई बच्चा है, यानी कि 10 साल के अंदर तक अगर कोई बच्चा है तो उसका, उसके लिए आपको यहाँ पर ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ऐड इन्फेंट, ये वाला ऑप्शन उस बच्चे के लिए है। अगर आपके साथ में कोई बच्चा है तो उसके लिए डिटेल फिल करना है। बच्चे का एज यहाँ पर आपको डालना है 10 साल, यानी कि एंड देन इसके बाद मेल, एंड देन इसके बाद नेशनल बर्थ जो भी आपको बस चाहिए ये आपको फिल करना है। That's it. Okay, तो यहाँ पर ये बच्चे का जो एज है, यानी कि बच्चा आप यही वही डालिए जिसका एज चार साल तक कम, यानी कि एक से चार साल तक का जो बच्चे हैं, यानी कि जिसका एज चार साल तक है उसका डिटेल्स आप यहाँ पे डाल सकते हो। अगर चार साल के ऊपर उसका एज है तो अभी सी बात है आपको यहाँ पर पैसेंजर डिटेल्स में ही उसको ऐड करना होगा, बिकॉज उसका भी टिकट यहाँ पे चार्ज होगा। दैट्स इट. तो इसके बाद यहाँ पर आपको इतना डिटेल फिल करना है और यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर होगा, यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डालना है जो आपका जो आपका ट्वेंटी फोर आवर एक्टिवेट रहता है, उस मोबाइल नंबर पर आपको ट्रेन टिकट्स की पूरी डिटेल्स मिलेंगी। एंड देन उसके बाद स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको इसमें से कंसिडर फॉर ऑटो ऑपरेशन और यहाँ पर इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। दोनों में दोनों में से ऑप्शन अगर आप सिलेक्ट करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोनों ऑप्शन आप सिलेक्ट कर सकते हो। एंड देन इसके बाद यहाँ पर ओके लेट्स इट, इसको भी स्किप करते हैं, ये भी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एंड देन इसके बाद यहाँ पर आपको पेमेंट डिटेल्स आएगा, पेमेंट डिटेल्स आपको फिल करनी है। That's it. सो यहाँ पर पूरा पैसेंजर डिटेल ऐड करने के बाद अगर यहाँ पे मैं फिर से रिपीट करूँ, अगर आपके साथ में कोई बच्चा है जिसका एज चार साल तक है तो उसका आप ऐड इन्फेंट के ऑप्शन पे आपको उसका डिटेल फिल करना होगा। लेकिन ये ऐड इन्फेंट यानी कि ये बच्चे का कैटेगरी है, यहाँ पर आपको ऐड इन्फेंट इसमें सिर्फ चार साल तक के बच्चे का डिटेल आप फिल कर सकते हो, तो उसमें आपको टिकट्स में डिस्काउंट मिल जाता है। और लेकिन अगर उसका उम्र चार साल से ऊपर है, पाँच साल, छः साल, पाँच साल से लेकर उसके ऊपर है, तो ऑब्वियस बात है वो उसका डिटेल आपको पैसेंजर डिटेल में फिल करना होगा। यहाँ पर पैसेंजर डिटेल में उसका डिटेल्स फिल करना होगा। उसके बाद आपको रिव्यू जर्नी, यहाँ पर मैंने टोटल तीन लोगों को ऐड किया है, टोटल मैं तीन लोगों, एंड देन उसके बाद यहाँ पे और दो लोगों को मैंने ऐड किया और छोटा सा एक बच्चा है। उसके बाद रिव्यू जर्नी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको टिकट्स बताएगा एंड देन यहाँ पर आपको प्राइस बताएगा। तो देखोगे चौदह सौ रुपये प्राइस है, बिकॉज मैंने स्लीपर में तीन लोगों का टिकट मैंने बुक किया, एक मैं, मेरे साथ में और दो लोग हैं, उनका टिकट मैंने बुक किया, तो यहाँ पर टोटल चौदह सौ रुपये बता रहा है। अगर मैं अपने सिंगल का अगर मैं फील करता तो ऑब्वियस बात है यहाँ पे चार सौ के आसपास ही होता। तो जैसे एग्जाम्पल यहाँ पे मैं जो पैसेंजर जो डिटेल जो और भी लोग मेरे साथ आ रहे हैं उनको मैं डिलीट करता हूँ। ओके, इसको भी मैंने डिलीट किया।
इसको भी मैंने डिलीट किया, यानी कि जो पैसेंजर है उसको मैंने डिलीट कर दिया। अब यहाँ पे कोई भी पैसेंजर नहीं है, सिर्फ मैं अकेला गाँव जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं रिव्यू, यहाँ पे मैंने सिर्फ मेरा टिकट ही बुक किया है यहाँ पे। तो यहाँ पर मैं सिर्फ अपना अपना डिटेल यहाँ पे फिल करूँगा कि मैं अकेला जा रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना नाम लिखूंगा बिकॉज यहाँ पे मैं अकेला जा रहा हूँ, साथ में मेरे कोई है नहीं। तो मैं उनका, तो मैं अपना डिटेल यहाँ पे फिल करूँ। तो अगर आप अपने सिंगल के लिए यानी कि अकेले के लिए अगर आप टिकट बुक कर रहे हो तो यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल में अपना जो डिटेल है उसे फिल करना होगा, जो आपका नाम है, आपका एज है, आपका यानी कि मेल आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको बर्थ सिलेक्ट करना है कि ओप्पो लियोन कौन सा बर्थ आपको चाहिए। तो यहाँ पर अगर आप अकेले जा रहे हो तो यहाँ पर आपको आपका डिटेल फिल करना होगा ऐड ऐड पैसेंजर डिटेल्स में, you can see passenger detail में आपका डिटेल यहाँ पे फिल करना होगा, आपका एज और आपका नाम, और उसके बाद रिव्यू जर्नी के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डिटेल्स बताया जाएगा, आपके मोबाइल नंबर पर आपको आपके मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पर आपको टिकट सेंड किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको डिटेल यहाँ पे फिल करना है, यहाँ पे मेरा डिटेल्स यहाँ पे शो कर देगा। उसके बाद मेरे ईमेल आईडी और मेरे मोबाइल नंबर पर मुझे जो टिकट है वो सेंड किया जाएगा, डायरेक्ट रिजर्वेशन टिकट है। तो आप यहाँ पे मैं डायरेक्टली रिजर्वेशन टिकट बुक करो, लेकिन अगर आप वेटिंग लिस्ट में अगर आप टिकट बुक करते हो तो वहाँ पर आपको वेट करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर डायरेक्टली मुझे सीट्स अवेलेबल मिल रही थी, तो यहाँ पर मुझे डायरेक्टली इसका जो डिटेल्स है मिल जाएगा, तो मुझे कोई भी वेट करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली मुझे ट्रेन पकड़ के जाना है। तो यहाँ पर गाइस मैं अकेले जा रहा हूँ, मैं सिंगल पर्सन हूँ, तो यहाँ पर मेरा पूरा डिटेल है और यहाँ पर मेरा टिकट का प्राइस है बिकॉज स्लीपर क्लास है। लेकिन अगर आपका ए है तो उसमें आपका प्राइस ज़्यादा होगा। उसके बाद डायरेक्टली आपको यहाँ पे प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको एस करना है। ओके, तो यहाँ पर मुझे कैप्चा एंटर करना है, तो ये कैप्चा आपको एंटर करना है प्रॉपर तरीके से। तो यहाँ पे मैं कैप्चा एंटर कर रहा हूँ। कैप्चा आपको प्रॉपर तरीके से एंटर करना ही है ताकि वेरिफिकेशन पर्पस के लिए प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे नेक्स्ट आपको करना है। अब उसके बाद यहाँ पे आप पेमेंट कैसा करना चाहते हो वो आपको डिटेल दिया गया मल्टीपल पेमेंट मोड से आपको। तो यहाँ पर आप पेटीएम का यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं, यहाँ पर आपको फ़ोनपे का यूज़ कर सकते हैं, गूगल पे का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सारा का सारा ऑप्शन दिया गया है। उसके बाद वॉलेट्स का भी ऑप्शन आप क्लिक कर सकते हैं, वॉलेट्स भी आपको ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, पे लेटर का भी ऑप्शन है, पे लेटर भी आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप पोस्ट पेड आप यूज़ करते हो, ईएमआई पे भी आप ले सकते हो, लेकिन ये एकदम वेस्टेज होगा। तो यहाँ पर आप मल्टीपल पेमेंट मोड्स में जाके यहाँ से भी आप पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप credit card, debit card, net banking का यूज़ करके आप पेमेंट कर सकते हो। पेटीएम से भी आप यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आपको पेटीएम का भी ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पर मोस्टली केसेस में आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन ही चूज़ करना है। आप यहाँ पे डायरेक्टली नेट बैंकिंग का यूज़ करके भी आप पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ये ऑप्शन सिलेक्ट कर रहा हूँ एंड देन इसके बाद पे के ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डायरेक्टली मुझे डिटेल्स शो करेगा। तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है। अगर अगर आपका पेटीएम से यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है तो आप डायरेक्टली नेट बैंकिंग का यूज़ करके अपने डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके भी आप पेमेंट कर सकते हो। तो लेट्स एग्जांपल मैं अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे टाइप करता हूँ, देखते हैं यहाँ पे वर्क करता है कि नहीं। ओके, तो लेट्स एग्जांपल यहाँ पे मैं नेट बैंकिंग का यूज़ करता हूँ, तो आप डायरेक्टली अपने नेट बैंकिंग का भी यूज़ करके अगर आप पेमेंट करते हो तो ये ज़्यादा सेफ होता है। इससे डायरेक्टली आपको कोई बैंक डिटेल फिल करने की जरूरत नहीं है। डायरेक्टली आज जैसे आप नेट बैंकिंग का ऑप्शन सिलेक्ट करोगे तो आपके नेट बैंकिंग पे ही आप डायरेक्टली रिडायरेक्ट हो जाओगे। तो यहाँ पर आपको मैं directly H D F C bank को सिलेक्ट कर रहा हूँ मैं, एंड यहाँ पर डायरेक्टली आपको पे के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप डायरेक्टली अपने बैंक के नेट बैंकिंग पेज पर रिडायरेक्ट हो जाओगे। अब उसके बाद यहाँ पर आपको अपने बैंक का नेट बैंकिंग का जो आईडी डिटेल्स है वो यहाँ पर आपको फिल करना है। सो गाइस, लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा ऑप्शन आएगा। अभी मैंने जैसे नेट बैंकिंग में लॉगिन किया, मुझे डायरेक्टली ये ऑप्शन आया। अब डायरेक्टली मुझे अमाउंट पे करना है। तो पे करने के लिए डायरेक्टली आपको कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मेरा four eighty nine rupees minus होगा। वेरीफाई के लिए मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी चाहेगा, वो ओ टी पी यहाँ पे मैं इंटर कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइस जो बैंक, जो मोबाइल नंबर आपका बैंक पर रजिस्टर्ड है उसी मोबाइल नंबर पर आपको ओ टी पी आएगा। तो मुझे ओ टी पी आया, वो ओ टी पी मैंने यहाँ पे फिल किया एंड देन उसके बाद डायरेक्टली सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करना है। सबमिट ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ से डायरेक्टली आपका जो पेमेंट है पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर मेरा जो ट्रांजेक्शन है पूरी तरीके से सक्सेसफुल हो चुका है। You can see right here. तो मेरा जो टिकट है पूरा पूरा डिटेल्स यहाँ पे हो चुका है। ये है मेरा ट्रेन का पी एन आर, यानी कि ये मेरा ट्रेन है जो है। एंड देन इसके बाद मुझे जो डेट है मेरा दस तारीख, दस जुलाई को मुझे स्टेशन पे जाना है दोपहर के बारह बजे। एंड देन ये मुझे अगले दिन नाइट में दो बजे मुझे स्टेशन पे छोड़ देगा जहाँ पे मुझे जाना है। और ये मेरे ट्रेन का पी एन आर स्टेटस है। दैट्स इट. तो बस यही है। और उसके बाद यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया है, यानी कि पूरा जो ट्रेन का डब्बा है, कौन से ट्रेन का डब्बा है, कौन से ट्रेन में मुझे बैठना है, ये पूरा डिटेल यहाँ पर दिया गया है। तो ये एस फाइव है और यहाँ पे थर्टी फोर है। तो इस दैट्स इट. तो गाइस इसी तरीके से आपको जो ट्रेन का टिकट है वो आपको फील करना है अपने I R C T S C application का यूज़ करके। तो जैसे आप पे करोगे उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर मैसेज आएगा, you can see thanks for paying four eighty nine rupees. तो यहाँ पे फोर एटी नाइन रुपीज़ मेरे बैंक अकाउंट से माइनस हो चुका है। दैट्स इट. और गाइस अगर आपको ट्रेन का जो, अगर आपको ट्रेन के जो टिकट्स है अगर आपको कैंसिल करनी है तो आपको डायरेक्टली जो कैंसिलेशन का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया कैंसिलेशन एंड रिफंड, तो यहाँ पर आपको टिक करना है और यहाँ पे आप डायरेक्टली अपने टिकट को कैंसिल भी कर सकते हो। सो गाइस इसी तरीके से आपको जो ट्रेन के टिकट्स हैं वो आपको बुक करनी है I R C T C application का यूज़ करके। This will help in 2023 and 2024। 24 में भी सेम, 2024 में भी आपको यही सेम मेथड आपको देखने को मिलेगा ट्रेन टिकट्स बुक करने के लिए। So this is the way to book online tickets in India in 2023 and 2024।